गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर ओपन स्टडी में। क्या पढ़ रहे हैं आप? Lucent के बारे में पढ़ रहे हैं। Lucent में क्या चल रहा है अपना, क्या पढ़ रहे हैं? Lucent GK GS, GK and GS, ठीक है। इसमें कौन सा संगत युग चल रहा है, ठीक है। संगत अपना लास्ट लास्ट पॉइंट था अपना, कौन सा था? कुषाण वंश, जो अपन ने खत्म कर दिया था। अपन पढ़ेंगे संगत। इसमें क्या था? संगत वंश किसका वंश था, इसका अर्थ क्या है? संगत वंश, इसका अर्थ हैगा साहित्यकारों का, साहित्यकारों का, साहित्यकारों की सभा, ठीक है। इसमें क्या था? सुदूर, इसमें कितने वंश थे? इसमें तीन वंश थे प्रमुख राज, इसके प्रमुख राज निम्न थे, ठीक है। और इसके वंश क्या थे? निम्न थे, ठीक है। इसमें प्रमुख राज्य निम्न थे और इसके क्या थे? प्रमुख राजवंश भी निम्न थे। इनके प्रमुख राजवंश पढ़ेंगे इसमें, प्रमुख राजवंश पहले आएगा पांडे, ठीक है, पांडे, चोल, इसमें कहते हैं पांडे, चोल और चेर। चेर ये कहाँ के थे? ये सुदूर स्थित दक्षिण के क्या थे? राज्य थे, ठीक है। सुदूर स्थित दक्षिण के क्या राज्य थे। इसमें संगत साहित्य क्या है, इनकी क्या थी? तीनों की संगत साहित्य इन नाम पर लोगों को क्या होती है? प्राप्त होती है, ठीक है। प्रथम संगति, इसमें क्या होता है? इसमें संगत साहित्य हुए। इसमें संगत साहित्य कितने थे? संगत संगम वंश में कितने संगत साहित्य थे? इसमें तीन थे, तीन संगम हुए इसके, कितने? तीन संगम, ठीक है। संगम युग के बारे में क्या पढ़ा है? इसका प्रमुख राजवंश कौन सा था? इसके प्रमुख राजवंश निम्न थे, ठीक है। ये सुदूर स्थित कहाँ के थे? सुदूर स्थित दक्षिण के क्या थे? ये राजवंश थे। ये तीन राजवंश थे जिनके उद्भव और विकास का विवरण हमें क्या होता है, इन तीन संगम से प्राप्त होता है। तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो अपन लोग क्या करते हैं इसके बाद ये क्या बोलते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। चैनल को जो लोग रह गए हैं उनको सब्सक्राइब कर लीजिए, जो लोग बचे हैं उन लोगों को भी आप बता दीजिए, ठीक है। इसके बाद क्या पढ़ेंगे हम? प्रथम संगीत, इसकी प्रथम संगम, ठीक है, किसका? इनका प्रथम संगम, संगम किस स्थान पर हुआ था? ये हुआ था मदुरई, मदुरई, ठीक है। इनके प्रथम संगम कहाँ हुआ था? मदुरई में इनका संगम हुआ था, जिसमें बताया गया है कितने, जिसमें कितने राजा थे, जिसमें पांड्य, राजाओं का संरक्षण, राजाओं का संरक्षण, ठीक है। कितने पांडव राजाओं का संरक्षण, कितने पांडव राजाओं का संरक्षण किया गया इसमें? 89, नब्बे में एक नवासी पांड्य राजाओं का क्या किया गया? संरक्षित किया। इसमें भाग लेने वाली, भाग लेने वाली कुल संस्थाएं कितनी थी? इसकी कितनी भाग लेने वाली कुल संस्थाएं, भाग लेने वाली संस्थाएं, ठीक है। इसमें भाग लेने वाली संस्थाएं कितनी थी? इसमें भाग लेने वाली संस्थाएं थी पाँच सौ नवासी, मतलब सब में एक एक कम है, ठीक है। इसमें कितने कवि हुए? किसमें? प्रथम संगीति में कितने कवि हुए? ठीक है फ्रेंड्स, कितने कवि हुए इसमें? इसमें हुए सात कवि हुए। कितने? सात। क्या हुए इसमें? कवि हुए। इसमें कितने कवि हुए? सात कवि हुए। उसमें लेखक, लेख कितने प्राप्त हुए? इसमें एक लेख सबसे रोमांटिक और मतलब सबसे रोमांटिक नहीं बोल रहा है इसमें, मतलब सबसे ए, एक तरीके से अच्छी चीज़ इसमें क्या है? सात। इसमें कवि जिसने कितने, कितनी रचनाएं की? इन्होंने की चार हज़ार चार सौ निन्यानवे, मतलब इनका एक का आंकड़े से क्या था, इनको दिक्कत थी, जीरो के आंकड़े से दिक्कत थी, इनका नाइन का आंकड़ा क्या चलता था? बहुत बढ़िया चलता था। देखिए इसमें कितनी राजाओं का क्या किया गया? इसमें किया गया 89 राजाओं का क्या किया गया बौद्ध संगीतियों में। इसमें कितने 89 राजाओं को भाग लिया गया, जिसमें 89 राजाओं का क्या किया गया? संरक्षण किया गया। कितनी संस्थाओं द्वारा? पाँच सौ उनचास। और कितने लेखक लिखे, कितने लेख लिखे गए? लेखक इसमें कितने लेखक थे? चार हजार चार सौ निन्यानवे लेखक, ठीक है। और इसमें संस्थाएं कितनी थी? पाँच सौ उनचास। और कितने कवि थे इसमें? सात कवि थे। इसमें लेख कितने, लेखक कितने थे? लेख कितने थे? चार हजार चार सौ निन्यानवे क्या थे इनके लेख प्राप्त हुए, ठीक है। अपन क्या करते हैं अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसको अच्छे से समझ गए। कितने प्रमुख राजवंश थे? तीन प्रमुख राजवंश थे, पांडु, चोल, चेर। संगत साहित्य तीन थी। प्रथम संगत में मदुरई में पांडु राजा कितने संरक्षण? 89। भाग लेने वाली संस्था पाँच सौ उनचास, ठीक है। कवि सात, लेखक लेख कितने? चार हज़ार चार सौ निन्यानवे, मतलब एक लेख लिखना ये लोग भूल गए थे, ठीक है। एक तरीके से कही जाए तो इनका निन्यानवे का नौ नौ का आंकड़ा कुछ ज़्यादा ही फेमस था। और ये कितने वर्षों तक चला? टाइम कोई भी वो होता है तो भी कितने वर्षों तक चलेगा? दो साल, तीन साल, दस साल, पाँच साल। ये चला पूरे चार हज़ार चार सौ वर्ष। सबसे लंबा टाइम पीरियड बताया गया संगम युग का, सबसे एक तरीके से लंबा टाइम पीरियड इसमें दिखाया गया कि चार हज़ार चार सौ वर्षों तक इसका क्या किया गया, एक तरीके से बताया गया, ठीक है। इसको चलाया चला। उसकी अध्यक्षता किसने की? कोई भी संगति होती है इसकी अध्यक्ष कौन थे?
प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम इसकी संगीति के अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे ऋषि अगस्त। ऋषि अगस्त क्या थे इसके अध्यक्ष थे? कौन थे? ऋषि अगस्त क्या थे इसके अध्यक्ष थे। इसमें प्रमुख देवता कौन कौन से थे? ठीक है, इसके प्रमुख देवता, ठीक है, इसके कौन प्रमुख देवता, प्रमुख देवता कौन कौन से थे इसमें? इसमें कितने देवता होंगे? इसमें कितने, कम से कम जब इसमें इतनी संगीतियाँ हुई जो इतने 4400 साल तक चला, तो इसके प्रमुख देवताओं के बारे में क्या करते हैं हम लिखते हैं। इसके प्रमुख देवता थे अगस्त्य। कौन थे? अगस्त्य, शिव, ठीक है। इसमें शिव का दूसरा नाम लिया गया त्रु त्रिपुरा मेरी था, जिनको शिव का नाम लिखा, शिव का नाम लिखा गया। और मुरुगन, मुरुगन, ठीक है, मुरुगन किसके अवतार थे? मुरुगन थे आ, शायद कार्तिक जी के अवतार, नहीं कार्तिक जी के नहीं थे, गणेश जी के, विष्णु जी के अवतार थे मुरुगन, ठीक है। विष्णु भगवान को मुरुगन का क्या किया गया? अवतार दिया गया, ठीक है। और शेष मतलब और भी आदि देवता, और भी देवता थे आदि, आदि शेष, और भी जो देवता थे उनके बारे में देखा जाएगा। इसमें मानक ग्रंथ कौन सा था? ठीक है, इसके देवताओं के बारे में हो गया। अब किसके मानक ग्रंथ, ठीक है, इसमें जब ये चीज़ दी है तो इसके मानक ग्रंथों के बारे में भी दिया जाएगा। किसके बारे में दिया जाएगा? मानक ग्रंथों के बारे में। फ्रेंड्स वीडियो लाइक करो, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको कंटेंट अच्छा तभी मिलेगा जब आप लोग चैनल के ऊपर मोटिवेट करोगे। मेरे को मोटिवेट दो, आप लोगों के लाइक से मेरा फ़ायदा होगा, ऐसा नहीं है। मेरे आप लोगों के लाइक से मुझे ये लगेगा कि हाँ आप लोग चैनल को देख रहे हो और आगे मैं इसमें कंटेंट और अच्छे से अच्छा डालना चाहिए, ऐसा मेरे को सोच होनी चाहिए मेरी, ठीक है। इसमें मानक ग्रंथ थे, मानक ग्रंथ का कोई काम नहीं है, इतने महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। इसमें क्या हुआ था, जो आचार्य थे इसके कौन, ऋषि अगस्त्य, ये क्या किए थे, इन्होंने क्या किया था, ये अगस्त ने उत्तर भारत से आर्य संस्कृति को लेकर क्या किया था इन्होंने, उत्तर भारत से आर्य संस्कृति को लेकर ये किसमें आए थे, दक्षिण भारत में इन्होंने क्या रखा था, इसका कदम रखा था। किसको, उत्तर भारत से, उत्तर भारत से जी किसकी संगति लेकर, इस उत्तर भारत से आर्य संस्कृति लेकर किसमें गए थे, ये दक्षिण में गए थे। किसकी, आर्य संस्कृति लेकर। कौन सी संस्कृति ली थी इन्होंने, आर्य संस्कृति।
आर्य संस्कृति को उत्तर से दक्षिण ले गए थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपन लोगों को वीडियो को आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। ठीक है, आप लोगों को चैनल को भी सब्सक्राइब लीजिए। अब इसमें क्या करते हैं, सेकंड वाले बारे में पढ़ते हैं अपन, कौन सी सेकंड संगति इसके पढ़ते हैं। तो इस हिसाब से आप लोगों को फ्रेंड्स को और लोगों को भी अपने दोस्तों को क्या कर लीजिए, ऐड कर लीजिए और चैनल का क्या कीजिए, अच्छे से आप लोग देखिए अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगे वो आप पढ़िए। अपन क्या पढ़ते हैं इसमें, द्वितीय संगम। ठीक है, क्या करते हैं इसका, द्वितीय संगम। ठीक है, पावर पॉइंट स्टडी अपन लोग करेंगे lucent gk GS में संगम युग का कौन सा द्वितीय संगम क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इसका स्थान क्या था, कमेंट में बताइए जरा, स्थान इसका क्या था। इसका स्थान था कपाटपुरम। कपाटपुरम क्या था इसका स्थान था। द्वितीय संगति का स्थान क्या था, कपाटपुरम इसका स्थान था। इसमें कितने राजाओं का संरक्षण के बारे में बताया गया, इसमें पांडु राजा सबसे ज़्यादा संकट में यही लग रहे थे, मैं लग रहा है इसमें अभी तक के इसमें सबसे ज़्यादा पांडु राजा ही क्या थे, संकट में थे का संरक्षण। कितने राजाओं का संरक्षण है इसमें, इसमें आएगा 59 राजाओं का पांडु संरक्षण। ठीक है, इसमें अकादमी सदस्य, अकादमी सदस्य कितने थे इसमें, अकादमी सदस्य इसमें कवि कितने हुए, ठीक है, इसमें लेखक कितने हुए, नहीं सॉरी मतलब इसमें कितने वर्ष तक चला। अब इस पर थोड़ा सा गौर कीजिए। अभी वो बताइए, इसमें 59 थे तो उन्होंने पहली संगति से कुछ ना कुछ सीखा होगा कि मतलब हमें कितने राजा हैं तो इसमें किस तरह से कितने लोगों को भाग लेना चाहिए। इसमें कितने लोगों ने भाग लिया, इसमें 49 लोगों ने क्या किया, इसमें भाग लिया। ठीक है, कितने 49 अकादमी सदस्य हो, कितने कवि रहे इसमें, इसमें रहे कमेंट बॉक्स में बताइए, इसमें रहे कितने कवि रहे, इसमें साढ़े तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार सात सौ क्या रहे इसमें कवि रहे। सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ तीन हज़ार सात सौ कवि रहे और ये तीन हज़ार सात सौ वर्षों तक चला, मतलब सौ साल का एक कवि, मतलब मतलब हर एक वर्ष का एक कवि। ठीक है, कितने तीन हज़ार सात सौ क्या थे कवि थे इसमें, जो इस और इसमें कितने साल तक चला ये तीन हज़ार सात सौ साल तक ये चला। ठीक है, इसमें एक वो लिखा गया, इसमें एक वो लिखा गया, क्या बोलते हैं, एक तरीके से कही जाए एक लेख लिखा गया था जिसको, जिसका क्या नाम था, तोकापी, तोकापियम। क्या था, एक लेख क्या था, लिखा गया था। तोकापियम क्या किया था, एक लेख लिखा गया था। इसके लेखक कौन थे? अब एक बार बताओ, कोई भी लेखक अपने नाम पे ही क्या करेगा, किसी भी किसी की रचना करेगा। इसके लेखक थे तोलका पियर। बहुत डीपली क्वेश्चन पढ़ रहे हैं आप लोग, ये क्वेश्चन डीपली क्वेश्चन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे इनकी किसी भी बुक में, lucent की किसी भी बुक को उठा लीजिए, आप लोगों को ये डीपली क्वेश्चन कहीं मिल जाए तो आप बता दीजिए, मैं वीडियो नहीं डालूंगा उस दिन से, ठीक है। ये बहुत ही डीपली क्वेश्चन है और जो बहुत मतलब, अ, हर बुक में क्या होता है, इनका क्या होता है, इनके बारे में नहीं मिलता है, ठीक है। और ये है क्या, ये तमिल भाषा का सबसे प्राचीन व्याकरण है। क्या है, तमिल भाषा का सबसे प्राचीन व्याकरण। फ्रेंड्स मेरे को एक एक दो दो घंटे की क्लास लेना नहीं आती, ठीक है, मगर जितनी भी लेता हूँ ना उतनी अपने दिल से पढ़ाता हूँ, ठीक है। ये नहीं है कि एक घंटे की क्लास में एक पेज पढ़ाया, जितनी भी क्लास लूँ उतना ही पढ़ाऊँगा, उतना ही मिनिमम टाइम में, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट। इससे ज़्यादा ही क्लास लोगे तो आप लोग बोर होगे। आप एक बार, दो बार, तीन बार वीडियो देखिए रिवाइंड कर करके, ये वीडियो में आप जो भी पढ़ रहे हैं आपको अच्छे से याद होने चाहिए, ठीक है। और जो फ्रेंड्स आपके जो दोस्त हैं उन लोगों को भी इसके नोट्स बनाने को बोल दीजिए, आप लोग भी नोट्स बनाइए। ये पॉइंट्स आप लोगों को पेपर में, बड़े-बड़े पेपरों में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि द्वितीय संगम किस स्थान पे हुआ था, पांडु के कितने संरक्षण राजाओं का किया था, अकादमी सदस्य कितने थे, ठीक है, कवि कितने थे, वर्ष कितने थे, और ये कौन सा व्याकरण है, सबसे प्राचीन व्याकरण तमिल का कौन सा है। ये आप लोगों को बहुत कम और बहुत रेयर कंटेंट में ही मिलेगा, आप लोगों को हर जगह नहीं मिलेगा ये। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अच्छा कंटेंट पाने के लिए। देखिए मैं घंटे भर की क्लास में आपको टाइम बर्बाद नहीं करूँगा, मैं पंद्रह से बीस मिनट क्लास लूँगा, मगर पंद्रह से बीस मिनट में आपको घंटे भर का ज्ञान दूंगा। किसी और टीचरों की तरह नहीं है कि पाँच मिनट का कंटेंट देने के चक्कर में पूरा ब-, घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा बातों बातों में वेस्ट करना, ठीक है। जितना भी कंटेंट दो अच्छे सा दो, सामने वालों को अच्छा लगनी चाहिए, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा, बस मेरी एक ही वो रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्या कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दीजिए, क्योंकि आप लोगों को देखो ज्ञान अगर एक जगह रहेगा तो नुकसान होगा, और ज्ञान अगर बटेगा तो चार लोग, तो अकेले कंपटीशन में जाओगे कुछ नहीं कर पाओगे, दस लोग होंगे तो मज़ा आएगा कंपटीशन में। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और लोगों को भी कर दीजिए, आप लोग शेयर कर दीजिए।